आज के इस महत्प पुणकार के मुपस्तित, करनाटा गागे गवणनर स्री, मुख्यमंत्री स्री, रक्षा मंत्री राधनाज स्री जी, मंत्री मंदल के मेरे अन्य सदस्य, देश विदेश से आए, डिफेंस मिनिस्टर्स, इंदुस्ट्री के सम्मानित प्रतिनी धी, अन्य सभी महानुभाव, देवी और सर्जनों, मैं एरो इंडिया के रोमान चक पलों का गवा बन रहे, सभी साथियों का विनन्दन करता हूँ, बंगलुरू का अस्मान अज नए भारत के सामर्त का साक्षी बन रहा है, बंगलुरू का अस्मान आज इस बात की गवाई दे रहा है, कि नई उचाई, नए भारत की सच्चाई है, आज देश नई उचाईयों को छूपी रहा है, और उन्हें पार भी कर रहा है, साथियों, एरो इंडिया का यायोजन, भारत के बढ़ते हुए सामर्श का उदारण है, इसमें दुनिया के करीब सो देशों की मौझूद की होना दिखाता है, कि भारत पर पूरे विश्व का विश्वास कितना बढ़ गया है, देश विजेश के साथ सो से अधिक एक्जिबिटर्स, इसमें अपनी भागी जारी कर रहे हैं, इसने अब तक के पुराने सारे रिकॉर्ड तोड दिये हैं, इसमें भारत के MSM इस भी हैं, स्वदेशी स्टार्ट अप भी हैं, और दुनिया की जानी वानी कम्पनिया भी हैं, यानि Aero India की थीम, the runway to a billion opportunities, जमीन से लेकर आकास तक हर तरब नजर आ रही हैं, मेरी कामरा है, आप मंदिर बर होते भारत की ये ताकत, ऐसे ही बढ़ती रहें, साथियों, यहाँ Aero India के साथ ही, defense ministers, conclave, और CEO's route table, इसका भी आयोजन किया जा रहा है, दुनिया के विभिन्द देशों की सह भागिता, CEO's की ये सक्रिय भागिजारी, Aero India के global potential को और बढ़ाने में मदद करेगी, ये मित्र देशों के साथ, भारत की विश्वस्लिय भागिजारी को आगे लाए जाने का भी, एक माध्यम बनेगा, मैं इन सभी initiatives के लिए, defense ministry, और industry के साथियों का अभिनंदर करता हूँ, ताथियों, Aero India, एक और वज़े से बहुत खास है, ये करनाटका जैसे भारत के technology और technology के दुनिया में, जिसके महारत है, advance है, ऐसे राज करनाटका में हो रहा है, इससे Aero Space और Defense में नए आउसर पैदा होंगी, इससे करनाटका के युवाओं के लिए नई संभावना एक खुलेगी, मैं करनाटका के युवाओं से भी आवहन करता हूँ, technology को फिल में आपको, जो महारत हासिल है, उसे रक्षाक शेत्र में देश की ताकत बनाएगे, आप इन आउसरों से जादा से जादा जुड़ेंगे, तो Defense में नए इनोवेशन का रास्ता खुलेगा, साथ क्यों, जब कोई देश नई सोच, नई एप्रोच के साथ आगे बढ़ता है, तो उसकी व्यवस्ताएं भी नई सोच के हिसाब से ड़नने लगती है, Aero India का ये आयोजन, आज नए भारत की नई एप्रोच को भी रिफ्लक करता है, एक समय था, जब इसे केवल एक शो या एक प्रकार से सेल्प इंडिया की एक विंडो भर माना जाता था, बीते वर्षों में देश ने इसे इस परसेप्शन को भी बढ़ला है, आज Aero India केवल एक शो नहीं है, ये इंडिया की स्ट्रेंथ भी है, आज ये इंडियन डिफेंस इंडिस्ट्री के स्कोप को भी फोकस करता है, और सेल्फ कॉन्फिडन्स को भी फोकस करता है, ऐसा इसलिए क्योंकि आज दुनिया की डिफेंस कप्रियों के लिए भारत केवल एक मार्केट ही नहीं है, भारत आज एक पोटेंशिल डिफेंस पार्टनर भी है, ये पार्टनर्शिप उन देशों के साथ भी है, जो डिफेंस सेक्टर में काफी आगे है, जो देश अपनी रक्षा जरुरतों के लिए एक बरोसे बन साथी तलात रहे हैं, भारत उनके लिए भी एक बहतर पार्टनर बनकर आज उभर रहा है, हमारी टेकनलोजी इन देशों के लिए कॉस इफेक्टिव भी है और क्रेडिबल भी है, हमारे यहां बेस इनोवेशन भी बिलेगा और ओनेस्ट इंटेंट भी आपके सामने मौजूद है, साथियों हमारे यहां कहा जाता है प्रत्यक्षम किम प्रमानम, अर्थात प्रत्यक्ष को प्रमान की आवशक्ता नहीं होती, आज भारत के संभावनाओं का, भारत के सामर्थ का प्रमान हमारी सफलताएं दे रही है, आज आकास में गर्जना करते तेजस फाइटर प्लेंच मेकिन इंडिया के सामर्थ का प्रमाण है आज हिंद मासागर में मुस्तेज एरकाप केरियर आई एस विक्रान मेकिन इंडिया के विस्तार का प्रमाण है गुजरात के बड़जा में C-295 की मैनिफेक्टरिंग फैसिलिटी हो या तुमकुर में HL के हलिकॉप्टर निडिट हो ये आत्म निरभर भारत का वो बड़ता सामर्थ है जिसने भारत के साथ साथ विश्व के लिए नए विकल्प और बहतर आउसर जुड़े है चाथ क्यों 21 सी सदी का नया भारत अब ना कोई मोका खोएगा और ना ही अपनी महनत में कोई कमी रखेगा हम कमर कस चुके हैं हम रिफोर्म्स का रास्ते पर हर सेक्टर में रिवलूशन ला रहे हैं जो देश दसकों से सबसे बड़ा डिफेंस इंपोर्टर था वो अब दुनिया के 75 देशों को डिफेंस एक्विप्मेंट एक्सपोर्ट कर रहा है बीते पांच वर्सों में देश का निर्यात छे गुना बड़ा है 2021-22 में हमने अब तक के रिकॉर्ड पंदरा वन कोईन फाइव बिलियन डॉलर से ज़्यादा के एक्सपोर्ट को उस आंकड़ों को हमने पार कर लिया है फ्रेंट्स आप भी जानते हैं कि डिफेंस एक ऐसा छेतर है जिसकी टेक्नलोजी को जिसकी मार्केट को और जिसके विजलेश को सबसे कॉम्प्लिकेटर मना जाता है इसके भावजुद भारत ने बीते आठ नव साल के भीतर भीतर अपने हाँ डिफेंस सेक्टर का कल कर दिया है इसलिए हम इसे अभी केवल एक शुरुवात मानते हैं हमारा लक्ष है कि 2024-25 तक हम एक्सपोर्ट के इस आंकड़े को देड बिलियन से बना कर पाँच बिलियन डॉलर तक ले जाएंगे इस दोरान किये गए प्रयास भारत के लिए एक लाउंच पैड की तरह काम करेंगे अब यहां से भारत दुनिया के सब्चबड़ा डिफेंस मेनिफेंस देशों में शामिल होने के लिए तेजी से कदम बढ़ाएगा और इसमें हमारे प्रावेट सेक्टर और इवनेश्टर्स की महत्वप्र भूमिका रहने वाली है आज मैं भारत के प्रावेट सेक्टर से आवान करूंगा कि जादा से जादा भारत के डिफेंस सेक्टर में इन्वेस्ट करें भारत में डिफेंस सेक्टर में आपका हर इडिवेस्टमेंट भारत के अलावा दुनिया के अनेक देशों में एक प्रकार थे आपका व्यापार कारोबार के नए रास्ते बनाएगा नई संभावनाएं नई अवसर सामने हैं भारत का प्राइवेट सेक्टर को इस समय को जाने नहीं देना चाहिए साथियों अमरित काल का भारत एक फाइटर पाइलेट के तरह आगे बढ़ रहा है एक ऐसा देश जिसे उचाई या छुने से डर नहीं लगता जो सबसे उची उडान भरना के लिए उत्साहित है आज का भारत तेज सोचता है दूर की सोचता है और तुरंद फैसले लेता है ठीक वैसे ही जैसे आकास से उडान भरने वाला एक फाइटर पाइलेट करता है और सबसे महत्वपुन भात भारत की रप्तार चाहे जितनी तेज हो चाहे वो कितनी भी उचाई पर क्यों न हो वो हमेशा अपनी जडों से जुडा रहता है उसे हमेशा ग्राउंड सिचुएशन की जानकारी रहती है यही तो हमारे पाइलेट भी करते हैं एरो इंडिया की गगन बेदी घरजना में भी भारत के रिफार्म परफार्म और ट्रांस्पोर्ट की गुंज है आज भारत में जैसी निरनायक सरकार है जैसी स्थाई नितियां है नितियों में जैसी साप नियत है वो अभुत्पुर्व है हर सक इंवेस्टर को भारत में बने इस सपोर्टियू माहोल का खूब लाब उठाना चाहिए आप भी देख रहे हैं कि इज आप डूइंग बिजनेस के जिशा में भारत में किये रिफॉर्म की चरदा आज पूरी दुनिया में हो रही है हमने ग्लोबल इनवेस्टमेंट और इनियन इनवेशन के अनुकुल माहोल बनाने के लिए हमने कई कदम उठाये हैं भारत के डिवेंज सेक्टर में फोरेंट डार के इनवेस्टमेंट को मंजूरी देने के नियमों को आसान बनाया गया है अब कई सेक्टर में FDI को आटोमेटिक रूट से मंजूरी मिली है हमने उठ्योगों को लाइसस देने की उप्रक्रिया को सरल बनाया है उसकी वेलिटिटी बढ़ाई है ताकि उन्हें एक ही प्रोसेस को बार बार न दोना न पड़े अभी 10-12 दिन पहले भारत का जो बजेट आया है उसमें मैनुफेक्टरिनिंग कंपरियों को मिलने वाले टेक्ट बेनिफिट को भी बढ़ाया गया है इसका फाइदा डिपेंस सेक्टर से जुड़ी कंपरियों को भी होने वाला है साथियों जहां डिमांड भी हो capability भी हो और experience भी हो natural principle कहता है कि वहाँ industry दीनों दीन और आगे बढ़ेगी मैं आपको भरोशा दिलाता हूँ कि भारत में डिपेंस सेक्टर को मजबूती देने का सिल्सला आगे और भी तेजगती से बढ़ेगा हमें साथ मिलकर इस दिशा में आगे बढ़ना है मुझे भी स्वास है आने वाले समय में हम एरो इंडिया के और भी भव्य और सांदार आयोजन के गबा बनेंगे इसी के साथ आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और आप सब को अनेक अनेक शुक पामनाय देता हूँ भारत माता की जये इदू प्रधानी नरेंद्रमोद्यवरा मातू